हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। यहाँ हमने एक छोटा सा पपीता लिया है। इसको मैंने धोकर अच्छे से सुखा लिया है। यह बहुत ही अच्छा पपीता है। इसे हमने छील लिया है। छीलने के बाद इसके बीज हटाकर हमने इस तरह लंबे लंबे टुकड़े में कट कर लिया है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो please like, subscribe, share and comment ज़रूर करें। फ्रेंड्स, कच्चे पपीते में बहुत ही ज़्यादा फाइबर पाया जाता है और डायबिटीज़ वाले लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, जो डायबिटीज़ को कंट्रोल करती है। तो इसलिए इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। आप चाहे तो इस रेसिपी को व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं, बट आपको नॉर्मल नमक के जगह सेंधा नमक का यूज़ करना होगा। इस तरह पपीते के हमें छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं। टुकड़े हमें ज़्यादा बारीक नहीं करने हैं, नहीं तो इसका भरता बन जाएगा। यहाँ कढ़ाई में मैंने तेल डाल लिया है और इसे गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया है। ये जो पपीता हमने काट के रखा था इसे हम डाल देंगे। गैस की फ्लेम हमें हाई रखनी है और इसे सॉफ्ट होने तक हमें पकाना है। इस तरह डार्क स्पॉट होने तक हमें पपीते को अच्छे से पका लेना है। इस तरीके से अगर पपीते को पहले भूनकर बनाते तो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। पपीते अच्छे से पक चुके हैं, इसे दबा कर देख ले ये आसानी से टूट रहे हैं कि नहीं। पपीता अंदर तक भूनकर तैयार हो गया है। इसे अब हम निकाल लेते हैं। फ्लेम हमें लो कर देनी है। यहाँ पर मैंने एक टुकड़ा अदरक का, दो हरी मिर्च और एक टमाटर जिसे मैंने कट कर लिया है रफली, और इसका पेस्ट बना लेना है। जिस कढ़ाई में हमने पपीता फ्राई किया था उसी कढ़ाई में मैंने एक चम्मच जीरा और एक चुटकी हींग ली है। जब ये तड़कने लग जाए तब हम इसमें जो अदरक मिर्ची का पेस्ट हमने बनाया था और टमाटर का, उसे हमें इसमें डाल देना है। हींग डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छी होती है, अगर आप चाहें तो डालें वरना ना डालें। अब इन मसालों को तब तक भूनेंगे जब तक तेल ना छूटने लगे और साथ में कुछ मसाले ऐड करेंगे। हाफ़ टेबल स्पून हल्दी, हाफ़ टेबल स्पून लाल मिर्च, हाफ़ टेबल स्पून जीरा, धनिया और काली मिर्च का पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, और इन सबको मिक्स करके हमें अच्छे से भुनना है। और साथ में डालेंगे फ्राई किए हुए पपीते को और इन्हें भी डालकर हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और हाँ, एक बात तो आपको बताना ही भूल गई, पपीते को पकाते समय फ्लेम को हाई रखनी है, नहीं तो पपीते के अंदर तेल चला जाएगा। बनाते समय ध्यान रखना है कि जब भी पपीते को आप फ्राई कर रहे हैं तो गैस की फ्लेम को हाई रखना है, जिससे कि टुकड़ों में तेल बिल्कुल भी ऑब्जर्व नहीं होगा। मसाले अच्छे से भून चुके हैं, अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी आप अपनी आवश्यकता अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी थोड़ी पतली करनी है तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी डाल दें और अगर आपको गाढ़ी खानी है तो थोड़ी कम डाल दें। अब हम इसे ढककर लो फ्लेम पर पकाएंगे। सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। अब हम इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया को डालेंगे और इसे खाने के लिए सर्व करेंगे। पपीते की ऐसी सब्ज़ी बनाएंगे तो बार-बार खाने का मन करेगा। आप इसे इस तरह भी एक बार ट्राई करके देखें।